हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम subtraction के क्वेश्चंस को करेंगे। हमें यहाँ पे क्वेश्चन में राइट कर रखा है, write in column and find the difference. पहले इसे हमें कॉलम में लिखना है और उसके बाद इसका डिफरेंस फाइंड करना है। ये जो हमें क्वेश्चन दिए हुए हैं ये रो में दे रखे हैं, इसे हमें पहले कॉलम में चेंज करना है, उसके बाद फिर डिफरेंस फाइंड करना है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। Three thousand fifty one from four thousand eight hundred seventy six. अब हमें पता है कि हम हमेशा बड़े नंबर में से ही छोटा नंबर माइनस कर सकते हैं, मीन Subtract कर सकते हैं। यहाँ पे तो अब उल्टा लिखा हुआ है, छोटा नंबर पहले है और बड़ा नंबर बाद में है। हमेशा याद रखेंगे जब किसी क्वेश्चन में फ्रॉम लगा हो, मीन्स बीच में फ्रॉम हो, इसका मीन्स होता है इस नंबर को इस वाले नंबर में से, मीन्स सेकंड वाले नंबर में से Subtract करना है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले सेकंड नंबर लिखेंगे ऊपर और फिर फर्स्ट नंबर नीचे लिखेंगे उसके। अब यहाँ पे थाउजेंड तक है तो पहले थाउजेंड तक लिख लेते हैं, वन टेंस हंड्रेड और ये थाउजेंड। अब सबसे पहले ये वाला नंबर लिखेंगे, फिर ये वाला नंबर राइट करेंगे। फ्रॉम का मतलब होता है इस वाले नंबर में से इसको Subtract करना। Six seven eight four minus one five zero three. अब इसे Subtract कर लेते हैं। सिक्स में से वन माइनस करेंगे तो कितना आएगा, वन Subtract करेंगे तो फाइव। सेवन में से फाइव Subtract किया तो टू, एट में से ज़ीरो Subtract करेंगे तो एट ही आ जाएगा। हमें पता है कि अगर हम किसी नंबर को ज़ीरो से माइनस करते हैं तो वो हमारा नंबर खुद आ जाता है। फोर में से थ्री को Subtract किया तो वन। ये क्या हो गया हमारा आंसर। सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे है eight thousand five hundred thirty seven from nine thousand six hundred thirty eight, means nine thousand six hundred thirty eight में से किसको माइनस करना है, five eight thousand five hundred thirty seven को। फिर से वैसे ही करेंगे, thousand hundred tens ones eight six nine. इसे अब Subtract कर लेते हैं। एट में से सेवन को माइनस किया तो कितना आया, वन। थ्री में से थ्री माइनस कर दिया तो ज़ीरो। सिक्स में से फाइव को Subtract किया तो वन। नाइन में से एट माइनस किया तो वन। आंसर कितना हो गया, one thousand one hundred one. Third question देखते हैं। Four thousand two hundred nineteen from seven thousand four hundred twenty nine. Seven thousand four hundred twenty nine को किस में से माइनस करना है, इसमें से। तो हम सेम ऐसे जैसे हमने ऊपर किया वैसे ही करेंगे।
ये वाला नंबर पहले, ये वाला नंबर बाद में। नाइन में से नाइन को Subtract करेंगे तो कितना आएगा? ज़ीरो। टू में से वन Subtract किया तो वन, फोर में से टू Subtract किया तो टू, सेवन में से फोर को Subtract करेंगे तो कितना आ जाएगा? थ्री। आंसर क्या हो गया हमारा? Three thousand two hundred ten. Fourth question देखते हैं। Five thousand four hundred thirty two में से Subtract कर को किसमें से Subtract करना है? Nine thousand seven hundred thirty four में से। पहले नंबर कौन सा लिखेंगे? सेकंड वाला। Nine seven three four, minus का साइन लगाएंगे, टू थ्री फोर फाइव। अब इसे Subtract करते हैं। फोर में से टू को Subtract करेंगे तो कितना आएगा? टू। थ्री में से थ्री को Subtract किया तो ज़ीरो। सेवन में से फोर माइनस किया तो कितना आ जाएगा हमारा? थ्री। नाइन में से फाइव को Subtract करेंगे तो कितना आएगा? फोर। ये हो गया हमारा आंसर। आंसर आ गया four thousand three hundred two. हमें इन क्वेश्चन को करते हुए बस ये चीज़ ध्यान रखनी है कि अगर subtraction के क्वेश्चन में दो नंबर्स के बीच में फ्रॉम लिखा हुआ है तो हमेशा क्या मतलब होता है इस फ्रॉम का कि हमें सेकंड वाले नंबर में से फर्स्ट वाला नंबर Subtract करना है। बस हमें इतना ही ध्यान रखना है इन क्वेश्चंस में। आई होप आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे। Thank you.